Good morning cats and their parents. So today's our session is maths. So maths में हमने पढ़ चुके थे कहां से 101 से 120 तक. तो आज का जो session है वो हमारा है 121 से 140 तक. तो आज जो हम start करेंगे वही पुराने pattern से करेंगे. पुराना pattern कौन सा था हमारा? 1, 10, 100. इसे को follow करके हम अपनी आगे की counting करेंगे. ये तो आगे की counting शुरू करते हैं. 1, 21 1, 22 1, 23 1, 24 1, 25 1, 26 1, 27 1, 28 1, 29 29 के बाद क्या आता है? उसी pattern में हमने आगे लिखना है 1 as it is रहेगा 29 के बाद counting में हम क्या लिखते थे? 30 लिखते थे? यहाँ भी हम क्या लिखेंगे? 30 चिक है? हमारे ये वाली line वैसे ही चलेगी बस ये वाली line last में change हो जाती है यानि कि 3 2 के बाद क्या आता है last में? 3 आता है ना? इसी तरीके से हम यहाँ पर भी follow करते हैं अब 1 30 के बाद क्या आता है? 1 as it is रहेगा हमारा 31 चिक है? 1, 32 1, 33 1, 34 1, 34 1, 35 1, 36 1, 37 1, 38 चिक है? 1, 39 अब 39 के बाद हम जो गाउंटिंग करते थे तो क्या लिखते थे? 40 तो 1 हमारा as it is रहेगा 39 के बाद क्या हो जाता है? 43 ठीक है बच्चों? तो आज हमने क्या पढ़ा? 121 से 140 तक एक बाद दुबारा पढ़ लिते हैं 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 40 तो आपने ये घर में प्रैक्टिस करनी है और इसे अपनी नोट बूक में लिखना है ठीक है? तो आज लिखना रखते हैं Thank you आपने लिखना हैं